Hello and welcome to tech affairs. मेरा नाम है सूरज और आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ यूरोपीय स्पेस एजेंसी द्वारा अनाउंस किए गए हाल ही में उसके एक मिशन के बारे में जिसका नाम है EnVision. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर UPSC के, क्योंकि उस उसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस लेक्चर को। उससे पहले मैं आपको बता दूंगी, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी हिट करें ताकि इन फ्यूचर आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ मैं आपको इस वीडियो में इस लेक्चर से संबंधित हर एक डिटेल आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, each and every single detail. तो चलिए शुरू करते हैं इस लेक्चर को। हाल ही में अभी nasa ने अनाउंस किया है, क्योंकि nasa भी इसमें अपना योगदान दे रहा है EnVision में। तो nasa के नक्शे कदम पर चलते हुए यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने गुरुवार को घोषणा की है कि उसने EnVision को अपने अगले ऑर्बिटर के रूप में चुना है, जो 2030 के दशक में किसी समय शुक्र का दौरा करेगा। पिछले हफ्ते nasa ने पृथ्वी के निकटतम पड़ोसी शुक्र ग्रह के लिए दो मिशनों का चयन किया था, जिनका नाम davinci+ और veritas है। अगर आपको दाविंसी और veritas के बारे में जानना है तो मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बना दिया है, आप जाके उसको देख सकते हैं, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। और साथ ही साथ nasa को इनमें से प्रत्येक मिशन के लिए 500 मिलियन डॉलर आवंटित करने की उम्मीद है, जो 2028 से 2030 के बीच लॉन्च हो सकता है। बात करें EnVision की, तो ये क्या है EnVision मिशन, तो चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। EnVision मिशन यूरोपीय स्पेस एजेंसी के नेतृत्व वाला एक मिशन है जिसमें nasa का योगदान है। इसे 2030 के दशक में किसी समय लॉन्च करने की उम्मीद है। EnVision के लिए सबसे पहला लॉन्च अवसर 2031 है, उसके बाद 32-33 रखा गया है। इसे EnVision मिशन को एरायन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया जाना है। अंतरिक्ष यान को शुक्र ग्रह में पहुंचने में लगभग 15 महीने लगेंगे और साथ ही साथ पहुंचने के बाद इसे ऑर्बिटर सर्कुलेशन हासिल करने में भी 16 महीने लगेंगे। अगर देखा जाए तो सीधा सीधा इसको 2.5 साल लग जाएगा। अंतरिक्ष यान ग्रह के वायुमंडल और सतह का अध्ययन करने, वातावरण में ट्रेस गैसों की निगरानी करने और इसकी सतह का विश्लेषण करने के लिए कई प्रकार के उपकरणों को भी ले जाएगा। nasa द्वारा प्रदान किया गया एक रडार सतह की छवि बनाने और उसका नक्शा बनाने में मदद करेगा। EnVision venus के लिए एक और ESA के नेतृत्व वाले मिशन का अनुसरण करेगा, जिसे venus एक्सप्रेस 2005 से 2014 के बीच भेजा गया था। कहा जाता है जो वायुमंडलीय अनुसंधान पर केंद्रित है और ग्रह की सतह पर ज्वालामुखी हॉटस्पॉट की ओर इशारा करता है। इसके अलावा जापान का हाल ही में अभी अकात्सुकी मिशन यान भी 2015 से ग्रह के वायुमंडल का अध्ययन कर रहा है। शुक्र ग्रह का अध्ययन करने में वैज्ञानिकों की दिलचस्पी क्यों है, आखिर इनका मेन मोटिव क्या है कि आखिर जानना क्या चाहते हैं? तो चलिए इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि esa के मिशन में मूल रूप से यह सवाल है कि कैसे पृथ्वी और शुक्र एक दूसरे से इतने अलग तरीके से विकसित हुए कि वे मोटे तौर पर भी एक आकार और संरचना के हैं। इतने अपने घने बादलों से घिरी गर्मी के कारण शुक्र ग्रह का सौरमंडल सबसे गर्म है। शुक्र ने इस राज्य में आने के लिए किस इतिहास का अनुभव किया और क्या यह भविष्यवाणी भी की जा सकती है कि पृथ्वी के भाग्य को भी विनाशकारी ग्रीन हाउस गैसों से गुजरना पड़ सकता है? और साथ ही साथ क्योंकि हम पृथ्वी जैसे अधिक एक्सोप्लैनेट की खोज करते आ रहे हैं तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। और अभी हाल ही में nasa ने भी अनाउंस किया था दाविंची और veritas मिशन के बारे में। नाउ अब बात कर लेते हैं इसके मेन मकसद के बारे में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है इस मिशन का? शुक्र ग्रह के वायुमंडल एवं सतह का अध्ययन करेगा यह मिशन। वायुमंडल में ट्रेस गैसेस मसलन कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, ओजोन, इन सभी का अध्ययन करेगा। साथ ही साथ मीथेन को भी मॉनिटर करेगा। शुक्र ग्रह के सतह का, सरफेस का ये निरीक्षण करेगा। इन सब के अध्ययन के लिए स्पेसक्राफ्ट बहुत सारे उपकरण ले जाएगा। ये तो मैंने आपको बता ही दिया। साथ ही साथ चलिए आगे देखते हैं शुक्र ग्रह के लिए कुछ अन्य मिशन भी हैं इसके, जिसे हम डिस्कस कर लेते हैं। दुनिया में शुक्र ग्रह के लिए पहला स्पेसक्राफ्ट रूस ने भेजा था जिसका नाम वेनेरा था। इस, उसमें वेनेरा सीरीज़ के भी काफ़ी सारे मिशन भेजे जा चुके थे जो कि अनसक्सेसफुल रहे थे। इसके बाद nasa ने मैगेलन मिशन भेजा जिसने 1990 से उन्नीस सौ चौरानवे तक शुक्र ग्रह का अध्ययन किया। यूरोपीय, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने ही 2005 में venus एक्सप्रेस नाम का मिशन लॉन्च किया था जो वायुमंडलीय अनुसंधान पर केंद्रित था। इस मिशन ने शुक्र ग्रह की सतह पर वायुमंडलीय हॉटस्पॉट की ओर इशारा भी किया था, यानी ज्वालामुखी हॉटस्पॉट की भी वहां पर खोज की थी। venus एक्सप्रेस मिशन 2014 में ही समाप्त हो गया था। जापान का अकात्सुकी अंतरिक्ष यान 2015 से ही इस ग्रह के लिए वायुमंडल का अध्ययन कर रहा है। हाल ही में nasa ने भी nasa ने भी शुक्र ग्रह के लिए davinci+ और veritas नामक दो मिशनों की घोषणा की है। अब बात कर लेते हैं भारत का रुख क्या है शुक्र ग्रह को लेकर। इन सब के अलावा इसरो ने भी शुक्र ग्रह के लिए एक और मिशन भेजने का प्लान बनाया है। इस मिशन का नाम इन्होंने रखा है शुक्रयान। यह भी एक ऑर्बिटर मिशन है। शुक्र ग्रह के लिए यह मिशन भारत का पहला मिशन होगा। इसे 2024 या 2026 में लॉन्च किए जाने की उम्मीद है। यह चार वर्षों तक शुक्र ग्रह का अध्ययन करेगा। साथ ही साथ Swedish Institute of Space Physics भी भारत के इस मिशन में साथ जुड़ा हुआ है। इस मिशन का मकसद शुक्र ग्रह के वायुमंडल एवं इसकी संरचना का अध्ययन करना है।
यह मिशन शुक्र ग्रह की सतह एवं उपसतह की विशेषताओं का भी अध्ययन करेगा। पिछले साल वैज्ञानिकों की एक टीम ने शुक्र ग्रह के वातावरण में फॉस्फीन गैस पाए जाने की बात कही थी। क्योंकि फॉस्फीन गैस जैविक प्रक्रियाओं के माध्यम से उत्पन्न होती है, इसलिए शुक्र ग्रह पर भी जीवन की संभावनाएं तलाशी जा रही हैं। हालांकि वैज्ञानिकों के मुताबिक शुक्र ग्रह पर अत्यधिक तापमान, अम्लीय वातावरण होने के वजह से यहाँ जीवन लगभग असंभव सा है। अभी तक कोई मानव ग्रह इस पर भेजा नहीं गया है। जो स्पेसक्राफ्ट भी भेजे गए थे वो भी बहुत लंबे समय तक नहीं टिक सके हैं इसके वातावरण के कारण। इसका कारण इस ग्रह पर बहुत ज़्यादा तापमान का होना। और वैज्ञानिकों ने यह भी बताया है कि इसका तापमान इतना ज़्यादा है कि इससे लेड और परमाणु क्रमांक वाले तत्व भी इस पर पिघल जाते हैं। और बात कर लेते हैं venus के बारे में कि आखिर क्या है। तो आप देख सकते हैं कि venus ग्रह के बारे में अगर हम बात करें तो यह जो है एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन करता है, पश्चिम से उगता है, पूरब में डूबता है, जो कि पृथ्वी के बिल्कुल अपोजिट है। और भी बहुत कुछ है इसमें आप पढ़ सकते हैं, मैंने लिखा हुआ है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये है एक इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल जिसमें इन्होंने ये बताया है कि European Space Agency and mission to Venus, जो कि लॉन्च होगा 2028 से 30 के बीच। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक पिक्चर है ये कि किस तरीके से जो ऑर्बिटर मिशन है वो लैंड करेगा venus के सरफेस पर। नाउ ये है इस वीडियो का एंड। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो, अगर आपको इस लेक्चर से कुछ भी सीखने को मिला हो, तो इस लेक्चर को शेयर ज़रूर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी हिट करें, इस वीडियो को लाइक करें। और अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। और एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा कि यह, अ, वीडियो इतना लेट रिकॉर्ड मैंने इसलिए किया क्योंकि इसमें काफ़ी रिसर्च करनी पड़ती है, इसमें सब कुछ करने में समय लग जाता है। और अगर आपको, अगर आपको इंस्टेंट इस तरह की खबरों का अपडेट चाहिए तो आप हमारे Instagram पेज से जुड़, जुड़ सकते हैं, जहां पर इंस्टेंट तुरंत आपको इस तरह की अपडेट मिलती रहेंगी साइंस एंड टेक की। नाउ और अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं। Thanks for watching this, have a great day.